हेलो डियर फ्रेंड्स, मैं सुमन और स्वागत करती हूँ आपका अपने चैनल Aapki saheli Suman में। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में जिस टॉपिक पर मैं बात करने वाली हूँ वो है महिलाएं प्रेग्नेंट कैसे होती हैं। जब एक महिला और पुरुष संबंध बनाते हैं तो उनके मन में गर्भधारण को लेकर कई तरह के सवाल और चिंताएं रहती हैं, जिसमें प्रेग्नेंट कैसे होते हैं के बारे में जानना सबसे मुख्य होता है। आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ कि महिला प्रेग्नेंट कैसे होती है, गर्भधारण की प्रक्रिया क्या है, गर्भधारण कब होता है। तो चलिए बिना किसी देरी के वीडियो शुरू कर लेते हैं। वीडियो अगर आप लोगों को यूज़फुल लग रहा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर कीजिएगा। चैनल पर अगर आप पहली बार है तो प्लीज़ चैनल को भी बिना सब्सक्राइब किए मत जाइएगा। सबसे पहले हम ये जानते हैं कि प्रेग्नेंट कैसे होते हैं। जब एक महिला और पुरुष सेक्सुअल इंटरकोर्स बनाते हैं तब महिला के अंडाशय में पुरुष के शुक्राणु और महिला के अंडे मिलकर निषेचित यानी फर्टिलाइज होकर गर्भ में भ्रूण का निर्माण करते हैं। इस स्थिति को प्रेगनेंसी या गर्भावस्था कहा जाता है। प्रेगनेंसी को जेस्टेशन भी कहते हैं। आमतौर पर लड़कियों का मासिक धर्म 11 से 14 वर्ष के आयु में शुरू होता है और उनके शरीर में कई तरह के हार्मोन्स रिलीज होना शुरू हो जाते हैं। उसके बाद ही लड़कियों का गर्भाशय बच्चे को जन्म देने के लिए मैच्योर होता है। एक बार मासिक धर्म शुरू हो जाने के बाद अपने पार्टनर के साथ में यौन संबंध बनाकर कोई भी लड़की या महिला आसानी से प्रेग्नेंट हो सकती है। अब मैं आपको बताती हूँ प्रेग्नेंट होने की प्रक्रिया। किसी भी महिला का प्रेग्नेंट होना वास्तव में एक जटिल प्रक्रिया है और कई चरणों में पूरी होती है। ज़्यादातर बार महिला को पता ही नहीं चल पाता है कि वह वास्तव में किस दिन प्रेग्नेंट हुई, लेकिन डॉक्टर आमतौर पर अंतिम मासिक धर्म के पहले दिन से गर्भावस्था की शुरुआत की गणना करते हैं। गर्भधारण की प्रक्रिया में पुरुष की क्या भूमिका होती है? आमतौर पर यह हम सभी को मालूम होता है कि किसी पुरुष के साथ में यौन संबंध बनाने के बाद ही कोई महिला गर्भवती होती है। यौन संबंध बनाने के बाद इजेकुलेशन होने पर पुरुष के पेनिस से महिला की वजाइना में एक फ्लूइड गिरता है जिसे सीमेन कहते हैं। सीमेन में पुरुष के शुक्राणु भी होते हैं जो वजाइना में गिरने के बाद महिला के अंडे के निषेचन करने के लिए भ्रूण यानी एम्ब्रियो का निर्माण करते हैं। आपको बता दूं कि पुरुष शुक्राणु सूक्ष्म कोशिकाएं होते हैं जो पुरुषों के टेस्टिकल्स में बनते हैं। ये शुक्राणु सीमेन नामक एक फ्लूइड से चिपके होते हैं जो इजेकुलेशन के दौरान पुरुष के पेनिस से बाहर निकलते हैं। हर बार यौन संबंध बनाने के बाद में लाखों शुक्राणु महिला के वजाइना में इजेकुलेट होकर गिरते हैं, लेकिन पुरुष का सिर्फ एक शुक्राणु ही महिला के अंडे से मिलता है, जिसके कारण महिला गर्भवती हो जाती है। गर्भधारण की प्रक्रिया में महिला की क्या भूमिका होती है? तो महिलाओं के अंडाशय यानी ओवरी में अंडे बनते हैं और मासिक धर्म को नियंत्रित करने वाले हार्मोन्स के कारण इनमें से कुछ अंडे हर महीने मैच्योर हो जाते हैं। जब अंडे मैच्योर हो जाते हैं तो इसका मतलब है कि वे स्पर्म कोशिकाओं के साथ निषेचित होने के लिए तैयार हैं। महिलाओं के शरीर में ये हार्मोन्स गर्भाशय की परत को मोटा और स्पंजी बनाते हैं और गर्भावस्था के दौरान बच्चे को संभालने के लिए तैयार करते हैं। मासिक धर्म के बाद एक मैच्योर अंडा महिला के अंडाशय में रह जाता है जिसे ओवुलेशन कहते हैं। ओवुलेशन के टाइम पर ये मैच्योर एग फैलोपियन ट्यूब में आ जाता है। ये अंडा 12 से 24 घंटे तक धीरे धीरे फैलोपियन ट्यूब में मूव करते हुए आसपास स्पर्म की तलाश करता है।
इसी समय जब इजेकुलेशन के दौरान पुरुष का सेमन महिला की वजाइना में गिरता है तब स्पर्म कोशिकाएं सर्विक्स और गर्भाशय के माध्यम से फैलोपियन ट्यूब में तैरती हैं और वहां अंडे की तलाश करती हैं। गर्भाशय में स्पर्म कोशिकाएं यानी स्पर्म सेल्स चार से पाँच दिनों तक अंडे खोजती है और उसके बाद में खत्म हो जाती है। इस दौरान जब अंडा स्पर्म कोशिकाओं के संपर्क में आता है तो स्पर्म कोशिकाएं उसके साथ मिलकर फर्टिलाइजेशन की क्रिया करती हैं, लेकिन फर्टिलाइजेशन तुरंत नहीं होता है। चूँकि सेक्स के बाद करीब पाँच दिनों तक स्पर्म गर्भाशय और फैलोपियन ट्यूब में रहता है, इसलिए वह इन पाँच दिनों के बीच में ही फर्टिलाइजेशन करता है। फर्टिलाइज अंडा फैलोपियन ट्यूब से गर्भाशय की ओर चला जाता है। यात्रा के दौरान ये अधिक से अधिक कोशिकाओं में विभाजित हो जाता है और विकसित होकर एक बॉल बनाता है। बॉल कोशिकाएं जिसे ब्लास्टोसिस्ट कहते हैं, निषेचन के तीन से चार दिनों बाद गर्भाशय में जाता है। ब्लास्टोसिस्ट भी दो से तीन दिन तक यूट्रस में मूव करता है और जब ब्लास्टोसिस्ट यूट्रस की परत से जुड़ जाता है तो इस क्रिया को इम्प्लांटेशन कहा जाता है। इसके बाद सही मायनों में प्रेगनेंसी शुरू होती है। जब फर्टिलाइज अंडा यूट्रस में इम्प्लांट हो जाता है तो ये प्रेगनेंसी हार्मोन रिलीज करते हैं, जिससे महिला गर्भवती हो जाती है और उसका मासिक धर्म रुक जाता है। तो फ्रेंड्स, ये था मेरा आज का वीडियो। आई होपफुली मेरा आज का वीडियो आप लोगों के लिए यूजफुल रहेगा। सो मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।